जब जब MODI डरता है, ईडी को आगे करता है। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये लगातार विपक्ष कह रहा है। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. इस तरीके से जब जब MODI डरता है, ईडी को आगे करता है, लगातार विपक्ष ये जो लाइन है, ये दो लाइन है, ये बोल के लगातार भाजपा पार्टी पे हमला किया जा रहा है कि जब जब MODI को डर लगता है वो ईडी को आगे कर देता है। पहले पहले जो डेढ़ सौ सांसदों को निलंबित कर देना, फिर उसके बाद जो ये शराब घोटाला। पहले आपको बता दें कि सीएम को बार बार ईडी द्वारा नोटिस भेजा गया और फिर सीएम ने एक पीसी में कहा कि बीजेपी मुझे बदनाम करने की कोशिश कर रही है और साथ ही साथ ये भी बोला है कि अगर शराब शराब घोटाला हुआ है तो उसके जो सबूत हैं वो लाइए हमारे पास। और साथ ही साथ ये भी बोल रहे हैं कि जो 2024 के चुनाव हैं उसमें प्रचार करने से मुझे रोका जा रहा है। दिल्ली के शराब घोटाले में पहले 3 जनवरी को सीएम को एक नोटिस भेजा गया पूछताछ के जरिए। फिर उसके बाद अरविंद KEJRIWAL ने कहा कि पहले 3 जनवरी को सीएम को पूछताछ के लिए ईडी का नोटिस भेजा गया। उसके बाद भी जो सीएम है अरविंद KEJRIWAL वो ईडी के सामने पेश नहीं हुए। उन्होंने ये कहा, ईडी ईडी को लेटर लिखकर उन्होंने ये कहा कि मैं आम आदमी पार्टी का राष्ट्रीय संयोजक होने के नाते राज्यसभा के चुनाव प्रक्रिया में व्यस्त हूँ। पहले जो एक लेटर गया वो 3 जनवरी को गया, फिर उसके बाद 21 दिसंबर को जो पहले उससे पहले भी एक लेटर गया था 21 दिसंबर को दोबारा पूछताछ के लिए उनको दोबारा बुलाया गया था। पहले लेटर गया 21 दिसंबर को, उसके बाद गया 3 जनवरी को, उसके बाद अरविंद KEJRIWAL ने एक लेटर लिख के ईडी को बोला कि मैं एक राष्ट्रीय संयोजक होने के नाते राज्यसभा के चुनाव प्रक्रिया में व्यस्त हूँ, मतलब वह ईडी के सामने पेश नहीं हुए। तो ये कहा जा रहा है ये जो शराब घोटाले के मामले में पहले दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया गया, उसके बाद SANJAY Singh जो राज्यसभा सांसद है उनको गिरफ्तार किया गया और साथ ही साथ सत्येंद्र जैन को गिरफ्तार किया गया। तो यही विपक्ष बार बार सवाल उठा रहा है कि जब MODI डरता है तो ईडी को आगे करता है, पहले विपक्ष को निलंबित कर देना, जिस तरीके से जो CONGRESS पार्टी के विपक्ष निलंबित हुए थे संसद में सिर्फ आवाज उठाने पे उनको निलंबित कर दिया गया, और अब शराब घोटाले में आम आदमी पार्टी पूरी तरह से खत्म होती चली जा रही है क्योंकि मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन, SANJAY Singh और उसके बाद अब बारी दिख रही है KEJRIWAL की। जिस तरीके से कल 4 जनवरी थी, कल दिल्ली के सीएम अरविंद KEJRIWAL के आवास के बाहर पूरी ईडी सीबीआई खड़ी हुई थी और कहा जा रहा था कि अरविंद KEJRIWAL गिरफ्तार हो ही जाएंगे आज। और जिस तरीके से नेशनल मीडिया ये दिखा रहा था कि अरविंद KEJRIWAL की गिरफ्तारी अब पक्की है, वहीं सोशल मीडिया सवाल कर रहा था कि किस तरीके से जो भाजपा सरकार है किस तरीके की राजनीति कर रही है, बार बार ईडी को ऐसे भेजना कि शराब घोटाले में इस तरीके से लगातार नेताओं को गिरफ्तार करना और उसके बाद अब अरविंद KEJRIWAL की बारी है। लेकिन अरविंद KEJRIWAL ने ये भी कह दिया है कि अगर हम गिरफ्तार हो जाते हैं तो दिल्ली जेल से चलेगी। इस तरीके के उन्होंने ये चीज़ बोली है कि अब दिल्ली जेल से ही चलेगी अगर वे गिरफ्तार हो जाते हैं, लेकिन अभी तक वे गिरफ्तार नहीं हुए हैं। इसी पे लगातार ईडी जो है नोटिस भेजे जा रही है। पहले 21 दिसंबर को, उसके बाद 3 जनवरी को नोटिस भेजना, इस तरीके के भाजपा द्वारा, क्योंकि पहले ये कहा जाता है कि ईडी स्वतंत्र है, लेकिन लगातार विपक्ष ये बोल रही है कि ईडी जो है वो भाजपा के इशारों पे काम कर रही है। जहां भाजपा सरकार बोलती है कि ईडी को जाना है, वहीं ईडी पहुंच जाती है। जिस तरीके से लगातार विपक्ष सवाल उठा रही है कि हमेशा जब कोई भी घोटाले में भाजपा सरकार ईडी को विपक्ष के यहाँ भेज देती है, चाहे वो घोटाला सही साबित हो या नहीं सही साबित हो, लेकिन उसी तरीके से विपक्ष लगातार सवाल ये भी कर रही है भाजपा सरकार से कि अगर कोई भी घोटाला अगर भाजपा सरकार में किसी भी नेताओं द्वारा किया जाता है तो वहाँ ईडी क्यों नहीं जाती है, उन्हें क्यों नहीं गिरफ्तार करती है। आप एक बीएचयू का ही मामला देख लीजिए, जहाँ पे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, ये बीएचयू का मामला है उत्तर प्रदेश में, जहां पे जो तीन आरोपी ने एक पीड़िता का गैंग रेप किया, उसके बाद उस पीड़िता ने पाँच दिन बाद ही उन आरोपियों की पहचान कर ली और सीसीटीवी जो फुटेज है वो भी पुलिस वालों के पास था, लेकिन उसके बाद भी उन तीन आरोपियों को गिरफ्तार नहीं किया गया, बल्कि उन्हें एमपी में जो चुनाव प्रचार के लिए उनको वहां भेज दिया गया और उसके बाद जब दो महीने बाद अब जाके उनको गिरफ्तार किया गया है। और साथ ही साथ जो जो ये तीन जो आरोपी थे ये बताए जा रहे हैं कि भाजपा के IT cell में काम करते थे। लगातार मतलब भाजपा अब दो महीने लगाएगी उन्हें गिरफ्तार करने में, इस तरीके के लगातार सवाल विपक्ष द्वारा भी उठाए जा रहे हैं। और ये भी देखा जा रहा है किस तरीके की भाजपा राजनीति कर रही है। जब जब चुनाव नज़दीक आते हैं वे चीज़ें सही करने लग जाती है। इस तरीके से दो महीने बाद आरोपियों को गिरफ्तार होना, विपक्षों को निलंबित कर देना, ईडी के नोटिस भेजे जाने के बाद जिस तरीके से अरविंद KEJRIWAL ने एक ट्वीट करके बोला है, बीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है, मेरी सबसे बड़ी संपत्ति मेरी ईमानदारी है, ये लोग फर्जी मुकदमों से मेरी ईमानदारी पर चोट कर, करना चाहते हैं, हम बीजेपी की इस गुंडागर्दी और तानाशाही के सामने नहीं झुकेंगे, मेरा एकाएक कतरा कतरा देश को समर्पित है, हम ईमानदार हैं और जी जान लगाकर भाजपा के इस अन्याय से लड़ते रहेंगे। इसी पे अतीशी, जो आम आदमी पार्टी में ही काम करती हैं, उन्होंने ट्वीट करके कहा कि दिल्ली का तथाकथित शराब घोटाला देश का पहला ऐसा घोटाला है जिसमें ईडी सीबीआई दो साल की जांच, तमाम रेड और गिरफ्तारी के बावजूद एक रुपया भी बर, बरामद नहीं कर पाई, लेकिन उन्होंने एक के बाद एक आप नेताओं को समन कर गिरफ्तार कर लिया। भाजपा का अब यही स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीड्योर है। सब जानते हैं कि कोई घोटाला नहीं हुआ है, सिर्फ पीएमएलए का दुरुपयोग कर अरविंद KEJRIWAL जी को लोकसभा चुनाव से पहले गिरफ्तार करने की साजिश है, तभी ईडी KEJRIWAL जी के सवालों से भाग रही है और सिर्फ समन पर समन भेजे जा रहे हैं। जिस तरीके से आपने ट्वीट सुने और कहा जा रहा है कि जो ये सिर्फ KEJRIWAL को चुनाव प्रचार लोग रोकने की साजिश है कि 2024 के जो चुनाव है वो नज़दीक आ रहे हैं। इस तरीके से ईडी को हम अरविंद KEJRIWAL के घर भेज देना पकड़ने के लिए, तो ये प्रचार से रोकने की ही साजिश है, क्योंकि अरविंद KEJRIWAL तो कह रहे हैं कि कि मेरी सबसे बड़ी संपत्ति मेरी ईमानदारी है, यही उनका कहना है। लेकिन उसके बाद भी ईडी सीबीआई को लगातार KEJRIWAL के आवास पर भेजा जा रहा है, नोटिस भेजे जा रहे हैं, उनके तीन नेताओं को गिरफ्तार करना इस तरीके से, तो ये बीजेपी बड़ी ही साजिश कर रही है। वहीं दूसरी तरफ आज पाँच जनवरी है, वहीं KEJRIWAL ने मनीष सिसोदिया के जन्मदिन पर भी एक ट्वीट करा है कि ये दोस्ती बहुत पुरानी है, हमारा स्नेह और भरोसा बहुत मजबूत है, जनता के लिए काम करने का ये जुनून भी बहुत पुराना है। साजिश रचने वाली लाख कोशिश कर लें, ये भरोसा, ये स्नेह और ये दोस्ती कभी नहीं टूटेगी। बीजेपी ने झूठे केस लगाकर मनीष को पिछले 11 महीने से जेल में रखा हुआ है, लेकिन मनीष इनके जुल्म के आगे डट कर खड़े हैं। इनकी तानाशाही के सामने ना अब तक मुझे ना अब तक झुके हैं और ना भविष्य में कभी झुकेंगे। तानाशाही के इस दौर में मनीष का साहस हमको प्रेरणा देता है। जन्मदिन मुबारक हो मनीष। उन्होंने ये भी कहा है कि उनके जन्मदिन पर कि 11 महीने से उनको जेल में रखा हुआ है, लगातार मन कि उन पे झूठे केस के आरोप में फंसाकर उनको 11 महीने से जेल में रखा हुआ है। ऐसे तीन नेताओं को पहले उनको जेल में डालना, उसके बाद अब लग रहा है कि अरविंद KEJRIWAL की बारी है और जिस तरीके से नेशनल मीडिया ने दिखाई दिया है कि अरविंद KEJRIWAL अब गिरफ्तार हो ही जाएंगे, कि जो पूरा शराब घोटाला है इस तरीके से ईडी का समन भेजना उनको, आपकी इस पे क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। धन्यवाद।